हेलो दोस्तों, मैं धीरन स्वागत करता हूं आपका EXAM STUDY WITH SANGEETA में। आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे नवंबर 3rd वीक का करंट अफेयर। दोस्तों 15 से 21 नवंबर के बीच जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन बनते हैं हम सारे के सारे इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। दोस्तों वीडियो इंपॉर्टेंट होने वाली है, इसलिए वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे, पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। और अगर अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, जिससे कि आपको मेरे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम पर मिलता रहे। चलिए दोस्तों, हम अपनी क्लास शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर एक, किस फिल्म ने एशियाई फिल्म महोत्सव में पुरस्कार जीता है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन सी, यानी कि भोंसले। तो अभी हाल ही में एशियाई फिल्म महोत्सव में फिल्म भोंसले ने यह पुरस्कार जीता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि भोंसले। दोस्तों याद रखिएगा, मनोज बाजपेयी की इस फिल्म ने सर्वश्रेष्ठ पटकथा तथा सर्वश्रेष्ठ निर्देशन की श्रेणी में दो पुरस्कार जीते हैं। और इस फिल्म के अंदर मनोज बाजपेयी ने एक पुलिस कांस्टेबल का किरदार निभाया है। और आपको यहाँ से एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रखना है कि इस फिल्म का निर्देशन किसने किया है। तो इसके निर्देशक हैं देवाशीष मखीजा। और यहाँ से एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बन सकता है कि एशियाई फिल्म महोत्सव कहाँ हुआ है, तो इसे बार्सिलोना में किया गया है, या फिर एशियाई फिल्म महोत्सव बार्सिलोना में हुआ है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर दो, हाल ही में किसने गोल्डन लीफ अवार्ड जीता है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि तंबाकू बोर्ड ऑफ इंडिया। तो अभी हाल ही में तंबाकू बोर्ड ऑफ इंडिया को एम्स्टर्डम नीदरलैंड में टैब एक्सपो 2019 कार्यक्रम में गोल्डन लीफ अवार्ड से सम्मानित किया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा ऑप्शन बी, यानी कि तंबाकू बोर्ड ऑफ इंडिया। तो दोस्तों आपको यहाँ से दो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट याद रखना है कि गोल्डन लीफ अवार्ड किसे दिया गया है, तो गोल्डन लीफ अवार्ड दिया गया है तंबाकू बोर्ड ऑफ इंडिया को, और कहाँ दिया गया है, तो नीदरलैंड में हुए टैब एक्सपो 2019 कार्यक्रम में दिया गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन, गणतंत्र दिवस 2020 पर किस देश के राष्ट्रपति मुख्य अतिथि होंगे? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि ब्राजील। याद रखिएगा दोस्तों, ब्राजील के राष्ट्रपति जे आर ए बोल्सनारो, मैं दोबारा रिपीट करता हूं, ब्राजील के राष्ट्रपति जे आर बोल्सनारो 2020 के गणतंत्र दिवस समारोह पर मुख्य अतिथि होंगे। इसका मतलब यह है कि इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा ऑप्शन बी, यानी कि ब्राजील। दोस्तों याद रखिएगा, ब्राजील के राष्ट्रपति हैं जो इनका नाम है जे आर बोल्सनारो। मैं दोबारा रिपीट करता हूं, ब्राजील के राष्ट्रपति का नाम है जे आर बोल्सनारो, और इन्होंने अगले वर्ष 2020 के गणतंत्र दिवस समारोह में मुख्य अतिथि बनने का प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का निमंत्रण को स्वीकार कर लिया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चार, हाल ही में विश्व कबड्डी कप 2019 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा ऑप्शन ए, यानी कि पंजाब। याद रखिएगा दोस्तों, इस साल 2019 के विश्व कबड्डी कप का आयोजन पंजाब में होगा, जो कि 1 दिसंबर से 9 दिसंबर के बीच पंजाब सरकार द्वारा किया जाएगा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि पंजाब। याद रखिए दोस्तों, इस साल का टूर्नामेंट सिख गुरु यानी कि गुरु नानक देव जी की एक 550वीं जयंती को समर्पित होगा। अब दोस्तों बात है पंजाब की, तो पंजाब से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि पंजाब की राजधानी क्या है? तो पंजाब की राजधानी है चंडीगढ़ और वर्तमान में इसके चीफ मिनिस्टर हैं, वर्तमान में चीफ मिनिस्टर हैं दोस्तों आपके कैप्टन अमरिंदर सिंह और यहाँ के राज्यपाल हैं बीपी सिंह बदनौर। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच, हाल ही में भारत और किस देश के बीच पहला ट्राई सर्विस युद्ध अभ्यास हुआ है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा ऑप्शन सी, यानी कि अमेरिका। तो अभी हाल ही में भारत और अमेरिका के बीच शुरू हुआ है ट्राई सर्विस युद्ध अभ्यास। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि अमेरिका। याद रखिएगा दोस्तों, इस युद्ध अभ्यास को नाम दिया गया है टाइगर ट्रायफ। मैं दोबारा नाम कर, रिपीट करता हूं, इस युद्ध अभ्यास को नाम दिया गया है टाइगर ट्रायफ युद्ध अभ्यास। और ये कहाँ हो रहा है? तो ये आंध्र प्रदेश के विशाखापट्टनम में शुरू हुआ है। यहाँ से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों दो ही रहते हैं युद्ध अभ्यास में कि किसके बीच हो रहा है और कहाँ हो रहा है। तो पहला ट्राई सर्विस हो रहा है भारत और अमेरिका के बीच और आंध्र प्रदेश के विशाखापट्टनम में इसे शुरू किया गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर छह, हाल ही में वशिष्ठ नारायण सिंह का निधन हुआ, वे कौन थे? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि गणितज्ञ। तो दोस्तों याद रखिएगा, अभी हाल ही में प्रसिद्ध गणितज्ञ वशिष्ठ नारायण सिंह का निधन हो गया है। आपको याद रखना है वशिष्ठ नारायण सिंह एक प्रसिद्ध गणितज्ञ थे। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा ऑप्शन सी, यानी कि गणितज्ञ। दोस्तों एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में याद रखिएगा, इनका नाम आपको क्यों याद रखना है? क्योंकि इन्होंने आइंस्टीन के सापेक्षता सापेक्षता सिद्धांत यानी कि आइंस्टीन रिलेटिविटी थ्योरी को इन्होंने चुनौती दी थी, इस कारण से ये बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध थे, इसलिए आपको इनका नाम याद रखना जरूरी है। तो याद रखिएगा वशिष्ठ नारायण सिंह, जिनका कि निधन हो गया है और ये एक गणितज्ञ थे। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सात, नीलम साहनी किस राज्य की पहली महिला मुख्य सचिव बनी हैं?
तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि आंध्र प्रदेश। तो अभी हाल ही में वरिष्ठ आईएएस अधिकारी नीलम साहनी को आंध्र प्रदेश के मुख्य सचिव के तौर पर नियुक्त किया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा ऑप्शन ए, यानी कि आंध्र प्रदेश। दोस्तों, आपको याद रखना है नीलम साहनी आंध्र प्रदेश की आंध्र प्रदेश की मुख्य सचिव बनने वाली पहली महिला बन गई हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ, हाल ही में नाडु नेडू योजना का शुभारंभ किस राज्य सरकार ने किया है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि आंध्र प्रदेश। तो अभी हाल ही में आंध्र प्रदेश सरकार ने नाडु नेडू योजना का शुभारंभ किया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा ऑप्शन सी, यानी कि आंध्र प्रदेश। दोस्तों, अब आपको याद होना चाहिए, आपको पता होना चाहिए कि नाडु नेडू योजना क्या है। तो नाडु नेडू योजना के तहत आंध्र प्रदेश सरकार का उद्देश्य है कि स्कूलों में पहली से छठी कक्षा तक में अंग्रेजी माध्यम की पढ़ाई को शुरू करना है और इस योजना के अंतर्गत तीन साल के अंदर बारह हजार करोड़ रुपए का बजट के साथ सभी स्कूलों में इसे कवर किया जाएगा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा ऑप्शन सी, यानी कि आंध्र प्रदेश। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन, हाल ही में बाली यात्रा उत्सव कहाँ शुरू हुआ है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा ऑप्शन ए, यानी कि ओडिशा। तो अभी हाल ही में ओडिशा में बाली उत्सव शुरू हुआ है। दोस्तों याद रखिएगा, ओडिशा राज्य के समुद्री इतिहास की याद में हर साल आयोजित होने वाले इस त्योहार को बाली यात्रा का उद्घाटन उड़ीसा के कटक में किया गया है और यह उत्सव महानदी के तट पर आयोजित किया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा ऑप्शन ए, उड़ीसा। और दोस्तों यहाँ से एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन उड़ीसा के लिए, जो कि कई बार एग्जाम में रिपीट होता है कि उत्कल दिवस या उड़ीसा दिवस कब मनाया जाता है। तो आपको याद रखना है उत्कल दिवस या उड़ीसा दिवस एक अप्रैल को मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर दस, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, मैच फिक्सिंग को अपराध की श्रेणी में लाने वाला पहला एशियाई देश कौन बना है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि श्रीलंका। तो अभी हाल ही में मैच फिक्सिंग को अपराध की श्रेणी में लाने वाला पहला एशियाई देश बन गया है श्रीलंका। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा ऑप्शन ए, यानी कि श्रीलंका। याद रखिएगा दोस्तों, श्रीलंकाई संसद में खेल से संबंधित अपराधों की रोकथाम का बिल पारित होते ही श्रीलंका ने मैच फिक्सिंग से जुड़े मामलों को अपराध की श्रेणी में लाने वाला पहला एशियाई देश बन गया है। और दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि अगर दोषी पाए गए तो क्या होगा? तो याद रखिएगा, दोषी पाए जाने पर व्यक्ति को दस साल की सजा हो सकती है और अन्य जुर्माना भी भुगतान करना पड़ सकता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, ई गन्ना पोर्टल का शुभारंभ किस राज्य सरकार ने किया है?
तो इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा ऑप्शन बी यानी कि उत्तर प्रदेश। तो अभी हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार ने राज्य के गन्ना किसानों को समर्पित वेब पोर्टल और एक मोबाइल एप्लीकेशन ई गन्ना ऐप का शुभारंभ किया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी यानी कि उत्तर प्रदेश। याद रखिएगा दोस्तों, पोर्टल और ऐप की शुरुआत भुगतान प्राप्त करने की प्रक्रिया में पारदर्शिता लाने के लिए किया गया है। और यहाँ से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों यूपी के लिए, उत्तर प्रदेश के लिए जो कोई इंपॉर्टेंट है, तो उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं समय योगी आदित्यनाथ और यहाँ के गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह, जस्टिस मोहम्मद रफीक को किस राज्य के उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी यानी कि मेघालय। तो अभी हाल ही में जस्टिस मोहम्मद रफीक को मेघालय उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा ऑप्शन सी यानी कि मेघालय। और दोस्तों याद रखिएगा, जस्टिस मोहम्मद रफीक ने अजय कुमार मित्तल के स्थान पर स्थान लिया है, या फिर आप कह सकते हैं अजय कुमार मित्तल का स्थान इन्होंने स्थान पर इन्हें नियुक्त किया गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, भारत के पहले हाथी स्मारक का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यानी कि मथुरा। तो अभी हाल ही में मथुरा में भारत के पहले हाथी स्मारक का उद्घाटन किया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन ए यानी कि मथुरा। और दोस्तों याद रखिएगा, यहाँ पर हाथी स्मारक के साथ साथ यहाँ बीमार हाथियों का इलाज व उनका संरक्षण भी किया जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह, हाल ही में किस राज्य सरकार ने बाल दिवस के अवसर पर शिशु सुरक्षा मोबाइल ऐप लॉन्च करने की घोषणा की है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी यानी कि असम। तो अभी हाल ही में बाल दिवस के अवसर पर असम राज्य सरकार ने शिशु सुरक्षा मोबाइल ऐप लॉन्च करने की घोषणा की है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा ऑप्शन बी यानी कि असम। याद रखिएगा दोस्तों, असम राज्य का बाल अधिकार संरक्षण आयोग इस ऐप की शुरुआत करेगा और इस ऐप का उद्देश्य नागरिकों में नई पीढ़ियों की नीति के लिए सुरक्षा के लिए नई पीढ़ी नई पीढ़ियों की सुरक्षा के लिए नैतिक जिम्मेदारी को सशक्त बनाना है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, मोहम्मद इमरान को किस देश ने भारत में अपना पहला उच्चा उच्चायुक्त नियुक्त किया है?
तो इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा ऑप्शन सी, यानी कि बांग्लादेश। तो अभी हाल ही में बांग्लादेश ने मोहम्मद इमरान को भारत में अपना नया उच्चायुक्त नियुक्त किया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि बांग्लादेश। और दोस्तों याद रखिएगा, मोहम्मद इमरान सैयद मुअज्जम अली का स्थान लेंगे। मैं दोबारा रिपीट करता हूँ, मोहम्मद इमरान सैयद मुअज्जम अली का स्थान लेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 16, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, टाइफाइड के टीके की खोज करने वाला पहला देश कौन बना है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, पाकिस्तान। तो अभी हाल ही में पाकिस्तान टाइफाइड से निपटने वाले टीके की खोज करने वाला पहला देश बन गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा ऑप्शन ए, यानी कि पाकिस्तान। पाकिस्तान के सिंध प्रांत में टाइफाइड से निपटने के लिए टाइफाइड कॉन्जुगेट वैक्सीन को तैयार करने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है पाकिस्तान। टाइफाइड के टीके की खोज करने वाला पहला देश कौन बना है दोस्तों? पाकिस्तान। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 17, किस राज्य सरकार द्वारा दार्जिलिंग की ग्रीन टी और व्हाइट टी को जीआई टैग दिया गया है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि पश्चिम बंगाल। तो अभी हाल ही में पश्चिम बंगाल सरकार द्वारा दार्जिलिंग की व्हाइट टी और ग्रीन टी को जीआई टैग दिया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा ऑप्शन बी, यानी कि पश्चिम बंगाल। याद रखिएगा दोस्तों, यह दार्जिलिंग चाय की बौद्धिक संपदा अधिकारों के संरक्षण को मजबूत करेगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 18, हाल ही में इंटरनेशनल चेरी ब्लॉसम फेस्टिवल 2019 कहाँ शुरू हुआ है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा ऑप्शन ए, यानी कि मेघालय। तो अभी हाल ही में मेघालय के मुख्यमंत्री शिलोंग में चौथे इंटरनेशनल चेरी ब्लॉसम फेस्टिवल का उद्घाटन किया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि मेघालय। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि इंटरनेशनल चेरी ब्लॉसम फेस्टिवल 2019 कहाँ शुरू हुआ है? तो ये शुरू हुआ है मेघालय में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 19, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों नवंबर मंथ के लिए, भारत के सैंतालीसवें मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि जस्टिस एस ए बोबडे। याद रखिएगा दोस्तों, तो अभी हाल ही में भारत के सैंतालीसवें मुख्य न्यायाधीश बने हैं जस्टिस एस ए बोबडे। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि जस्टिस एस ए बोबडे। दोस्तों आपको इनका पूरा नाम भी याद होना चाहिए। इनका पूरा नाम है न्यायमूर्ति शरद अरविंद बोबडे। मैं दोबारा रिपीट करता हूं, इनका पूरा नाम है न्यायमूर्ति शरद अरविंद बोबडे, जो भारत के सैंतालीसवें मुख्य न्यायाधीश बने हैं और इन्हें इनके पद की शपथ दिलाई है हमारे प्रेजेंट टाइम के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी ने। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 20, हाल ही में गोताबाया राजपक्षे ने किस देश के राष्ट्रपति का चुनाव जीता है? दोस्तों याद रखिएगा, आपको एग्जाम में या पेपर में गोताबाया की जगह गोटाबाया भी लिखा मिल सकता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी यानी कि श्रीलंका। तो अभी हाल ही में श्रीलंका के पूर्व रक्षा सचिव श्रीलंका के पूर्व रक्षा सचिव गोताबाया राजपक्षे ने श्रीलंका के राष्ट्रपति का चुनाव जीता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा ऑप्शन सी यानी कि श्रीलंका। याद रखिएगा दोस्तों, गोताबाया राजपक्षे पूर्व राष्ट्रपति महिंद्रा राजपक्षे के भाई हैं और गोताबाया ने लिट्टे लिट्टे युद्ध की समाप्ति के दौरान रक्षा सचिव के रूप में कार्य भी किया था। और आपको यहाँ से याद रखना है, राष्ट्रपति तो मैंने आपको बता ही दिए, तो प्रधानमंत्री हैं यहाँ के रनिल विक्रम सिंह सिंघे। मैं फिर दोबारा रिपीट करता हूँ, श्रीलंका के प्रधानमंत्री हैं रनिल विक्रम सिंघे और राष्ट्रपति बने हैं गोताबाया राजपक्षे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 21, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों। हाल ही में अग्नि टू मिसाइल का पहली बार रात्रि में सफलतापूर्वक परीक्षण कहाँ हुआ है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यानी कि ओडिशा। तो अभी हाल ही में भारत ने ओडिशा के समुद्र तट डॉक्टर अब्दुल कलाम द्वीप से अग्नि टू मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा ऑप्शन ए यानी कि ओडिशा। और यहाँ से दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट जो कि आपको याद रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अग्नि टू का पहली बार रात्रि में सफल परीक्षण किया गया है और यह मिसाइल सतह से सतह मार करती है। अग्नि टू एक बैलिस्टिक मिसाइल है दोस्तों, याद रखिएगा, अग्नि टू एक बैलिस्टिक मिसाइल है। यह मिसाइल 1000 किलोग्राम तक के परमाणु हथियार को 2000 किलोमीटर दूरी 2000 किलोमीटर दूरी से अधिक तक ले जाने में सक्षम है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 22, हाल ही में किस देश के फुटबॉलर डेविड विला ने फुटबॉल से संन्यास लिया है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी यानी कि स्पेन। तो अभी हाल ही में स्पेन के स्टार स्ट्राइकर डेविड विला ने फुटबॉल से संन्यास की घोषणा कर दी है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा ऑप्शन बी यानी कि स्पेन। याद रखिएगा दोस्तों, डेविड विला ने तीन विश्व कप में स्पेन का प्रतिनिधित्व भी किया था, इसलिए इनका नाम इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर तेईस, न्यायमूर्ति अब्दुल हामिद कुरैशी किस राज्य के हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश बने हैं?
तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यानी कि त्रिपुरा। तो अभी न्यायमूर्ति अब्दुल हामिद कुरैशी ने त्रिपुरा के हाई कोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ ग्रहण की है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा ऑप्शन ए यानी कि त्रिपुरा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 24, जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन किस राज्य के हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ ली है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा ऑप्शन सी यानी कि झारखंड। तो अभी हाल ही में न्यायमूर्ति डॉक्टर रवि रंजन ने झारखंड उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ ग्रहण की है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी यानी कि झारखंड। याद रखिए दोस्तों, ये रवि रंजन जी झारखंड उच्च न्यायालय के तेरहवें मुख्य न्यायाधीश बने हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 25, हाल ही में राष्ट्रीय जनजाति महोत्सव कहाँ शुरू हुआ है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा ऑप्शन बी यानी कि नई दिल्ली। तो अभी हाल ही में दिल्ली में राष्ट्रीय जनजाति महोत्सव यानी कि या इसे आप आदि महोत्सव भी कह सकते हैं दोस्तों की शुरुआत हुई है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा ऑप्शन बी यानी कि नई दिल्ली। और दोस्तों आपको राष्ट्रीय जनजाति महोत्सव 2019 की थीम याद रखना बहुत जरूरी है। इसकी थीम है celebration of spirit of tribal culture, craft, cuisine and commerce. मैं दोबारा रिपीट करता हूं, celebration of the spirit of tribal culture, craft, cuisine and commerce. दोस्तों आज का वीडियो यहीं एंड होता है। उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो, अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। और अगर अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, जिससे कि आपको मेरे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम पर मिलता रहे। चलिए दोस्तों, पूरा वीडियो देखने के लिए थैंक यू। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।